भारत बायोटेक ने बनाई है वैक्सीन, BBV152 COVID वैक्सीन का ट्राइल पूरा हुआ और ICMR ने इस वैक्सीन को मन्जूरी दे दी है तो 15 अगस्त कोरोना से आजादी मिलने की खबर इस वक्त सामने आ रही है स्वतंत्रता दिवस पर हो सकता है कि माज़ादी कोरोना के संकट से भी मिल जाए क्योंकि 15 अगस तक वैक्सीन आ सकती है यह खबर सामने आ रही है और यह जो वैक्सीन है भारत भायो टेक ने और भारत भायो टिक ने पहले भी कई बड़ी बीमारीयों के लिए वैक्सीन बनाएं है पयासीिव यहारई समारोह हो में भी लोगों के पॉजिटिव आने का सिलस्लह जारी है और कोरोणा के वैक्सीन पंद 4 अगस्त आ सकती है और नियूसरूम का रुक करेंगे हमारे सयोगी रवी मिश्रा जुड़ चुके हैं इस खबर पर बातचुत के लिए जाधा जानकारी देने के लिए रवी ये बहुत दुनिया इंतजार में है कि कब कोरोना का वैक्सिन तयार हो जाए और अगर ये सफल होता है ट्रायल और ये अगर भारत की काम्याबी होती तो ये विश्व के लिए पूरे विश्व के लिए दुनिया के लिए एक बड़ी उपलब्दी होगी और भारत का ढंका बजेगा बलकि कई ऐसे private संस्थानों के coordinate में लगा था वैक्सीन पर भारत में काम चल रहा था और दुनिया की बात करें तो globally अगर अगर अलग-अलग देशों की बात करें अलग-अलग laboratories में तो 100 से ज़ाधा वैक्सीन पर एक साथ काम चल रहा था तो कहीं न कहीं से ये खबर तो आ नहीं थी लेकिन हमारे लिए रखी बात यह होगी कि अगर भारत से खबर आती है कि 15 अगस्त को ये वैक्सीन आ जाता है तो ये एक बड़ी उपलब्दी होगी भारत की और पूरी दुनिया को एक बड़ी देन भारत की तरब से होगी जीवन रक्षा के मामले में बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रे आपका रवे इस तमाम जानकारी के लिए तो 15 अगस्त तक हो सकता है कि वैक्सीन हमें मिल जा और कोरोना से जो हम सब जूद रहे हैं उससे हमें चुटकारा मिले